सो हाय एवरीवन जी, क्या हालचाल? मैं Rajan Chaudhary आज हाजिर आपके लिए नई वैकेंसीज लेकर के। मेरी कोशिश रहती है मैं डेली बेसिस पे आपको कुछ ना कुछ वैकेंसीज बताता हूँ, सो that मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे दोस्त जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, किसी को जॉब चाहिए, रोजगार चाहिए, उनकी कहीं ना कहीं मैं कोई हेल्प कर पाऊं। जो भी वैकेंसीज आती हैं मैं आप सबको अपडेट करता रहता हूं। आज की जो भी वैकेंसी मैं आपको बता रहा हूं, अगर आपको लगे आपके मतलब की वैकेंसी है तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए मेरे से इंफॉर्मेशन हासिल कीजिएगा। अगर आपको लगे आपके मतलब की वैकेंसी नहीं है तो प्लीज इस वैकेंसी को आगे शेयर करना मत भूलिएगा। आपके शेयर से किसी को रोजगार मिल सकता है, किसी को जॉब मिल सकती है। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको जॉब के और भी नोटिफिकेशंस टाइम सिर मिलते रहें। यहां तक कि आपको भी कभी कोई जॉब दिखे कि फलानी जगह पे कोई जॉब पड़ी है तो आप मुझे जरूर अपडेट कर दिया करो, सो that वो जॉब को भी मैं आगे इस वीडियो के जरिए बना करके अपने यूथ तक पहुंचा पाऊं जिनको जॉब की जरूरत है। आपको भी कोई लगे कि आस पड़ोस में कोई बेचारा बेरोजगार है, जॉब की तलाश में है, परेशान है, जॉब नहीं मिल पा रही है, तो हेल्प कर दिया करो यार, एक दूसरे की मदद कर दिया करो। एक दूसरे की हेल्प करने से मत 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 सोचा करो कि वो फलाने धर्म का है, फलानी सोसाइटी का है, फलाने समाज का है। नहीं, आप सिर्फ उसकी हेल्प करो इंसानियत के नाते कि उसको जॉब चाहिए और जॉब में उसकी प्रॉपर हेल्प करो। समझ पा रहे हैं? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की जॉब। हाँ, जो मैं वैकेंसी आपको बताऊंगा आप मेरे को कमेंट बॉक्स के जरिए मेरे से इंफॉर्मेशन हासिल कीजिएगा और इस वैकेंसी को मैं आपको उसके बाद बता दूंगा कि कहां पर कैसे कैसे क्या वैकेंसी पड़ी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की वैकेंसी ये रही। तो आज की वैकेंसीज रहेंगी सूरत की। मेरे जो भी भाई बहन दोस्त सूरत में रहते हैं उन सबके लिए आज की जॉब्स रहेंगी। सूरत में हमें एक कंपनी में टेक्नीशियन चाहिए, टेक्निकल असिस्टेंट, ठीक है, और आपके पास रेलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए और टेक्निकल असिस्टेंट का आपको एक से दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। टाइमिंग, सैलरी दोनों आपके साथ इंटरव्यू के टाइम पर डिस्कस किए जाएंगे। एक वीजा ऑफिस में, इमिग्रेशन ऑफिस में हमें वीजा फाइलिंग ऑफिसर चाहिए। आपको वीजा फाइलिंग की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। टाइमिंग्स, सैलरी दोनों आपके साथ इंटरव्यू के टाइम पर डिस्कस किए जाएंगे और सैलरी आपका यहाँ जो है पैकेज बहुत अच्छा मिल जाएगा। इसी तरह से हमें एक कंपनी में टेक्निकल राइटर चाहिए। एज अ टेक्निकल राइटर, ठीक है, आपकी जो है कंटेंट राइटिंग भी अच्छी होनी चाहिए। टाइमिंग और सैलरी दोनों आपकी इंटरव्यू के टाइम पर डिस्कस किए जाएंगे। इसी तरह से हमें कंपनी में एक आर्किटेक्ट चाहिए। आपने डिप्लोमा इन आर्किटेक्चर कर रखा हो और छः सात महीने का आपके पास कम से कम एक्सपीरियंस देखो होना चाहिए। Timings nine to six, salary आपको पच्चीस से तीस हजार के आसपास कंपनी प्रोवाइड कर सकती है। बाकी इंटरव्यू के टाइम पर डिस्कस किया जाएगा। इसी तरह से एक कंपनी में हमें असिस्टेंट मैनेजर चाहिए, फीमेल कैंडिडेट होना चाहिए, कम से कम ग्रेजुएशन कर रखी हो, आपके कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे होने चाहिए। टाइमिंग्स नाइन टू सिक्स की रहेंगी, सैलरी आपको फोर्टी टू फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास कंपनी प्रोवाइड कर देगी। इसी तरह से हमें एक कंपनी में, फैक्ट्री में केमिकल इंजीनियर चाहिए। एज अ केमिकल इंजीनियर आपकी रेलेवेंट क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कम से कम एक साल का आपके पास एज अ केमिकल इंजीनियर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। टाइमिंग्स नाइन टू सिक्स की रहेंगी, सैलरी आपके साथ इंटरव्यू के टाइम पर डिस्कस की जाएगी। तो ये थी जी आज की कुछ vacancies. Thank you so much, be happy, take care, खुश रहो।